हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल success manch में। आज मैं फिर आपके सामने लेकर आई हूँ uppsc mains 2018 का जनरल स्टडी का पेपर 1, जनरल स्टडी के पेपर 2 की फुल डिटेल्स के साथ। अब आपको मेंस क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। अब मैं जो जो आपको स्ट्रेटेजी, जो जो बुक्स बताऊंगी, सिर्फ अगर आपने उतना कर लिया पूरी डेडिकेशन के साथ, रेगुलरिटी के साथ, तो इसके अलावा आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। तो आज पूरी A to Z रणनीति GS paper 2 के लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों में बुक्स, स्ट्रेटजी सब मैं आपको आज के लेक्चर में कराऊंगी। और जल्दी ही जब ये पूरी स्ट्रेटजी ख़त्म हो जाएगी तो हम आपके लिए लेक्चर लेकर आएंगे। एज जो टॉपिक्स आप लोगों को ज़्यादा नहीं मिल रहे हैं, इंटरनेट पे आपको ढूंढने की ज़रूरत पड़ रही है, वही टॉपिक हम पहले कराएंगे। जो टॉपिक बुक्स में है वो टॉपिक बाद में कराया जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपना लेक्चर। जनरल स्टडी पेपर 2, पहला टॉपिक है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। ये पॉलिटी और जो गवर्नमेंट की योजनाएं हैं इन सब का मिक्स है पेपर 2। तो इसके लिए आपको करंट और आर्टिकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देखने, सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही होगा इसमें। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में amendment, evolution, features, historical underpinnings, significance, provisions and basic structure, role of Supreme Court in the evaluation of basic provision of constitution. Hindi में भी भारतीय संविधान और पूरा ये जो आगे दिया हुआ है इसका। इसके लिए आप रामबाण है इंडियन पॉलिटी, भारत की राजव्यवस्था, लक्ष्मीकांत, एम लक्ष्मीकांत की बुक। इसके अलावा इंडियन पॉलिटी के लिए कोई भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी ये सब सिर्फ लक्ष्मीकांत में ही कवर हो सकती है। लक्ष्मीकांत का 5th addition काफ़ी अच्छा है, जिसमें जो भी लेटेस्ट चीज़ें हुई हैं वो उसमें कवर की गई हैं। तो एम लक्ष्मीकांत की लेटेस्ट एडिशन 5th addition जो यह 5th और 6th भी आ चुका है I think, तो आप लोग 5th भी लेंगे तो भी काम चल जाएगा। लेकिन हाँ, जिन लोगों को पॉलिटी की समझ नहीं है, जिन लोगों को ये नहीं पता है कि कार्यपालिका क्या होती है, विधायिका क्या होती है, सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, इस सब का अगर बेसिक नॉलेज नहीं है तो वो एनसीईआरटी से शुरुआत कर सकते हैं अपनी। जिन लोगों को बेसिक नॉलेज है वो लक्ष्मीकांत डायरेक्ट उठा सकते हैं। एनसीईआरटी में भी आप लोग 6th और 7th की छोड़ दीजिए, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th ये एनसीईआरटी 2 दिन लगा के आप पढ़ लीजिए, पूरी कवर हो जाएगी। तो एनसीईआरटी सिर्फ बेसिक समझ के लिए मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ। बाकी एम लक्ष्मीकांत आप उसमें से नोट्स बनाइए, क्योंकि बहुत मोटी बुक है लक्ष्मीकांत की, आप बार बार उसे रिवाइज नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने शॉर्ट नोट्स बना के रखिए लास्ट टाइम में रिवीजन के लिए, क्योंकि बुक सब पढ़ लेते हैं, रिवाइज will be must.
रिवाइज जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आप लोगों के लिए अच्छा होगा, आप लोगों के माइंड में चीज़ें फिट रहेंगी। तो इसलिए आप जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ें, जिस भी सब्जेक्ट का पढ़ें, अपने शॉर्ट नोट्स अपने पास ज़रूर रखें साथ के साथ। इसमें टाइम तो ज़रूर लगता है, लेकिन ये बाद में जो आपका टाइम बचाता है उसका बेनिफिट आप नहीं जान सकते। चलिए सेकंड पे चलते हैं, role of finance commission in central state financial relations, केंद्रीय राज्य वित्तीय संबंधों में वित्त आयोग की भूमिका। ये भी आप लक्ष्मीकांत से ही करिए और कुछ आर्टिकल्स जो लेटेस्ट न्यूज़ में चल रही हैं चीज़ें वो ध्यान दीजिएगा। थर्ड है function and responsibility of union states. ये सारे इसके फंक्शंस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको करनी है। संघ और राज्य के कार्य तथा उत्तरदायित्व आपके सामने लिखा है, मैं पूरा रीड आउट नहीं करूंगी, टाइम वेस्ट होगा। इंडियन पॉलिटी लक्ष्मीकांत, कोई और बुक नहीं है इसके लिए, सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा, नोट्स प्रिपेयर करके ही काम करिएगा। Fourth, separation of power, dispute redressal mechanism and institution and so on, इसमें Indian polity Laxmikanth. Fifth point, comparison of the Indian constitution scheme with other major democratic countries, भारतीय संवैधानिक योजना की अन्य प्रमुख लोकतांत्रिक देशों से तुलना। ये आपको मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की वेबसाइट पे मिल जाएगा। ये करंट से अपडेट रहना पड़ेगा आपको लिए इसको, और लक्ष्मीकांत में भी थोड़ा बहुत ये मिल जाएगा क्योंकि इसमें पता है कि अमेरिका में क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविज़न है, चाइना में क्या क्या है, तो थोड़ा बहुत ये लक्ष्मीकांत में मिलेगा, लेकिन एज it is topic नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको इंटरनेट की भी मदद लेनी पड़ेगी कि कौन से कंट्री में कौन कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम्स हैं और इंडियन की कॉन्स्टिट्यूशन से उसका कंपैरिजन आपको ये खुद करना पड़ेगा, ये खुद एनालिसिस करके इसके नोट्स आपको बनाने पड़ेंगे। Six topic, parliament in state legislature and so on, जो इसकी संगठन संरचना, कार्य संचालन सब पढ़ना है, ये सब as it is Indian polity, Bharat की राज्य व्यवस्था एम लक्ष्मीकांत में मिल जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में है ये book. Structure, organisation and functioning of executive and judiciary, ये इंडियन पॉलिटी लक्ष्मीकांत में मिलेगा ही, साथ के साथ करंट से आपको अवेयर रहना पड़ेगा, करंट से अपडेट रहना पड़ेगा। और MEA की website, ministry of external affairs MEA की वेबसाइट पे आपको काफ़ी चीज़ें इसमें हेल्प करेंगी। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, आप इसमें से जो जो आपके काम का है उसे देखिए और नोट्स बनाइए। Salient feature of representation of peoples act, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम की मुख्य विशेषताएं। तो ये ओरिजिनल एक्ट आप देखिए इसमें क्या है एक्ट में। हाँ, लैंग्वेज इसकी थोड़ी सी डिफिकल्ट है एक्ट की, लेकिन एक बार आप फास्टली रीड आउट करिए, फिर दूसरी बार पढ़िए और उसमें से शॉर्ट नोट्स बना लीजिए। जो जो मेन मेन पॉइंट्स हैं सिर्फ उसके नोट्स बनाने। आपको इन सब्जेक्ट्स में PhD नहीं करनी, बस आपको मेन आपको लिखना आना चाहिए। आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो आप अपने शब्दों में पेपर में लिख सकते हैं, बस कॉन्सेप्ट समझने की बात है इसमें।
Appointment of various constitutional post, powers, function and their responsibilities. विभिन्न संवैधानिक पदों पर नियुक्ति, शक्तियों, कार्य तथा उनके उत्तरदायित्व, ये भी लक्ष्मीकांत में एज it is मिल जाएगा, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है इसके लिए। 10th point, government policies and interventional of development in various sectors and issue arising out of their design, its implementation and information communication technology, ICT करना है इसमें। ये आपको इंटरनेट से ही मिलेगा, इसके नोट्स बनाने पड़ेंगे, करंट से अवेयर रहना पड़ेगा। ICT में कौन कौन सी नई टेक्नोलॉजी आई है, क्या क्या इसमें और चीज़ें इनोवेशंस हुई हैं, ये सब करनी पड़ेगी। और वेरियस मिनिस्ट्री की वेबसाइट्स पे आपको ये ढूंढना पड़ेगा क्या क्या सरकारी नीतियाँ चल रही हैं। 11th point, सांविधिक विनियामक और विभिन्न अर्ध न्यायिक निकाय, नीति आयोग समेत उनकी विशेषताएं और कार्यभाग, ये भी आपको लक्ष्मीकांत में मिलेगा, कहीं और इसकी ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। 12th point, development process, role of NGO, self help group, various others group and association, donors, charities, institutional and other stakeholders. तो ये आपको वेरियस आर्टिकल्स इसमें पढ़ने पड़ेंगे हिंदी और इंग्लिश में। योजना की मैगजीन में काफ़ी आर्टिकल्स आते हैं, वो देख लीजिएगा। जब मैं आपको इनके नोट्स दूंगी तो मैं आपको पर्टिकुलर आर्टिकल और पर्टिकुलर मंथ की मैगजीन के नाम भी बता दूंगी, ताकि वहाँ से आप आर्टिकल देख सकें। गवर्नमेंट जो रिपोर्ट छापती है अपनी, वो देख सकते हैं। गवर्नमेंट की काफ़ी मैगजीन्स आती हैं, उसमें देख सकते हैं। और दृष्टि के नोट्स इसके लिए काफ़ी अच्छे हैं, जो इसकी बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करती है कि गैर सरकारी संगठन होते क्या हैं, स्वयं सहायता समूह होता क्या है। इसके लिए आप दृष्टि IAS के नोट्स प्रेफर कर सकते हैं। 13 पॉइंट, केंद्र और राज्य द्वारा जनसंख्या के अति संवेदनशील वर्गों के लिए कल्याणकारी योजनाएं और इन योजनाओं का कार्य निष्पादन, इन अति संवेदनशील वर्गों की रक्षा एवं बेहतरी के लिए गठित तंत्र, विधि, संस्थान एवं निकाय। तो ये करंट से रिलेटेड टॉपिक है, क्या क्या योजनाएं चल रही हैं। हाँ, इसमें थोड़ी सी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि कल्याणकारी योजनाएं जो चल रही हैं वो अति संवेदनशील वर्ग कौन कौन से होते हैं, जैसे कि सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग, इनके ऊपर एक इसमें टॉपिक्स में नोट बनेगा। और इसमें बेसिक इंफॉर्मेशन के साथ साथ जो करंट में योजनाएं चल रही हैं सरकार के द्वारा वो पढ़नी पड़ेंगी। और इंडिया 2018 ईयर बुक जो आती है, इंडिया ईयर बुक, वो इसके लिए बहुत ही यूजफुल होगी। उसमें से आप इसके नोट्स बना सकते हैं। जो यूजफुल हो वही टॉपिक उठाइएगा, सारा इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। 14, issues related to development and management of social sector, services related to health, education, human resources. ये भी आपको करंट से ही टॉपिक मिलेगा। इंडिया ईयर बुक में जो करंट डाटा है वो आपको प्रेफर करना पड़ेगा, 2018 का लीजिएगा और इंटरनेट से लेके आप नोट्स बनाइए इसमें। 15, issue relating to poverty and hunger, their implication on body politics.
ये आपको मिलेगा करंट से रिलेटेड टॉपिक है, जो जो आजकल की योजनाएं हंगर से पावर्टी से चल रही हैं वो आपको लेनी पड़ेंगी। इंडिया 2018 की ईयर बुक से करना पड़ेगा, इंटरनेट के यूज़ से आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे और कॉन्सेप्ट समझने के लिए कि पावर्टी क्या होती है, हंगर इंडेक्स क्या होता है, ये सब चीज़ें आप इकोनॉमिक्स की रमेश सिंह जो होती है उसमें से पढ़ सकते हैं। लेकिन इकोनॉमिक्स की रमेश सिंह बहुत वास्ट है, बहुत मोटी बुक है, तो इसमें जो जो सिर्फ आपसे टॉपिक से रिलेटेड है सिर्फ उतना ही पढ़िएगा, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं। 16 है हमारे पास शासन व्यवस्था, पारदर्शिता एवं जवाबदेही के महत्वपूर्ण पक्ष, ई गवर्नेंस मॉडल, सफलताएं, सीमाएं, संभावनाएं, ये सब हमें पढ़ना है। ये सारा करंट का टॉपिक है। नागरिक चार्टर, ये पूरा एक चार्टर है, ये भी आपको PDF के फॉर्म में उसमें मिल जाएगा इंटरनेट पे। इंडिया बुक से इसके बना सकते हैं आप नोट्स। इंटरनेट पूरे ही इस पेपर में ज़्यादातर यूज़ इंटरनेट का होगा, करंट अफेयर्स का यूज़ होगा, तो डेली का न्यूज़पेपर, डेली का ऑल इंडिया रेडियो सुनना ना भूलिएगा, क्योंकि ये सब आपके करंट में, ये सब आपके मेंस की आंसर राइटिंग में बहुत बहुत हेल्प करने वाले हैं। लोकतंत्र में उभरती हुई प्रवृत्तियों के संदर्भ में सिविल सेवाओं की भूमिका, ये आपको लक्ष्मीकांत में सिविल सर्विसेज के बारे में पूरा टॉपिक मिल जाएगा। लेकिन जो आजकल का ट्रेंड है वो आपको इंडिया ईयर बुक या इंटरनेट से नोट्स बनाने पड़ेंगे। इंडियन पॉलिटी में जो लक्ष्मीकांत की उसमें आपको बेसिक पता चल जाएगा कि सिविल सर्विसेज कौन से आर्टिकल में है, कॉन्स्टिट्यूशन में है, इसके बारे में। नेक्स्ट है India and its relationship with neighbouring countries, ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की वेबसाइट से आप करिएगा इसको, करंट से और इंटरनेट से नोट्स बनाइए अपने। 19 द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार, ये न्यू ग्रुप्स जो बने हैं जैसे कि यूनाइटेड नेशंस और बाकी जो जो इंडिया के साथ जो जो एग्रीमेंट होता है जिन जिन देशों का, वो एग्रीमेंट्स आपको देखने पड़ेंगे। इसमें न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स आते हैं, द हिंदू के आर्टिकल्स आप इसमें प्रेफर कर सकते हैं। हिंदी वाले भी काफ़ी, कोई भी एक न्यूज़पेपर पकड़ लीजिए और उसके डेली के डेली बेसिस पे आर्टिकल पढ़िए। आर्टिकल पढ़ने से आपको रिटर्न, आर्टिकल पढ़ने से आप आंसर राइटिंग में बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। जितना ज़्यादा पढ़ेंगे चीज़ों को उतना अच्छा आप आंसर राइटिंग कर पाएंगे। Effect of politics and politics of developed and developing countries on India's interest, the Indian diaspora, ये भी टॉपिक आपको इंटरनेट से ही करना पड़ेगा और करने से पर्टिकुलर कोई बुक नहीं है इन सब चीज़ों के लिए कि आपको ये टॉपिक किसी बुक में मिल जाए, ये आपको ढूंढ के ही सारा करना पड़ेगा। हाँ, इन चीज़ों के लिए जो चीज़ें आपको नहीं मिल रही हैं उन चीज़ों के लिए मैं खुद पर्सनली नोट्स बना के आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगी ताकि आपको इधर उधर ज़्यादा भटकना ना पड़े। तो इसके लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारी वीडियो टाइम टू टाइम मिलती रहे।
आप जो टॉपिक नहीं मिल रहे हैं उसके नोट्स की चिंता मत करिएगा, आप हमें कमेंट करिए, उस पर हम आपको जो टॉपिक पे ज़्यादा कमेंट आएंगे हम उसी पे ज़्यादातर वीडियोस बनाने की कोशिश करेंगे। 21 important international institution agencies structure, mandate and functioning, इसमें ये भी आपको लक्ष्मीकांत में मिल जाएगा काफ़ी हद तक, लेकिन इसके लिए आप इसके बेसिक नॉलेज के लिए कि कोई संस्था कब बनी, क्यों बनी, कहाँ बनी, जिसका मुख्यालय कहाँ है, ये सब लक्ष्मीकांत में तो मिलेगा ही मिलेगा। प्लस इसके लिए आप लूसेंट को भी फॉलो कर सकते हैं। लूसेंट में जो लास्ट के पेजेस में है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में, उसमें ये सब चीज़ें आपको बहुत अच्छे से मिल जाएंगी। इसमें आपको टू the point, जैसे कि वो कब बनी संस्था, तो उसके ऊपर 2-4 लाइनें आप लिख सकते हैं, क्यों बनाई गई, ये सब आपको लूसेंट में बेसिक नॉलेज नोट्स के फॉर्म में मिल जाएगा। 22 उत्तर प्रदेश के राजनीतिक, प्रशासनिक, राजस्व एवं न्यायिक व्यवस्थाओं की विशिष्ट जानकारी। ये आपने जैसे पेपर 1 में यूपी की कोई बुक ली होगी उसी में ये भी आपको मिलेगा। तो यूपी की जो भी बुक हो आपके पास उसमें से करिएगा। अगर आपको यूपी की कोई बुक नहीं है, नहीं समझ में आ रही, तो हमें कमेंट करिएगा, हम रिकमेंड करेंगे कि आप ये बुक ले सकते हैं। बाकी प्री के लिए आप लोगों ने जो बुक ली हो आप उसी में से ये तैयारी कीजिएगा। और यूपी के जो भी मिनिस्ट्री की वेबसाइट्स हैं उस पर आप विजिट करिए और उस पर जो जो काम का आपके मटेरियल हो उसको लीजिए और उसके नोट्स बनाइए। बाकी इंटरनेट की हेल्प तो आप ले ही सकते हैं। Current affairs and event of regional, state, national and international events, ये तो पूरा का पूरा आपका करंट अफेयर्स ही आ गया जो आप डेली की न्यूज़ में आजकल चल रहा है। पूरा 2 साल का करिएगा। जैसे कि अगर एग्ज़ाम 2019 जून उन में होंगे बाई चांस, अभी तो डेट नहीं फिक्स है, लेकिन अप्रैल मई जून में हो सकते हैं मेंस का एग्ज़ाम, तो उसके अकॉर्डिंग आप 2017 जून से लेकर 2019 जून तक के पूरे करंट अफेयर्स अच्छे से आपको, मतलब बहुत अच्छे तो नहीं, लेकिन आपको इतना पॉइंट पता होना चाहिए कि कोई कहे कि एक टॉपिक दे दे और आपको कहे कि एक पेज आप उस पर लिख के दिखाइए, तो आपका इतना होना चाहिए कि आप उसके बारे में इतनी नॉलेज तो रखिए कि आप 1-2 पेज उस पर लिख सकते हो। तो इसलिए करंट अफेयर्स ही सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाएगा इस रिटर्न एग्जाम में को क्रैक करने में। और कुछ पढ़िए मत पढ़िए, लेकिन करंट अफेयर डेली बेसिस पे देखना मत भूलिए, क्योंकि जब वो इकट्ठा हो जाता है तब वो किया नहीं जाता है। इसके लिए साथ के साथ करंट अफेयर्स करते हुए चलिए। तो आज की ये वीडियो यही समाप्त होती है। बस मैं आपको इतना ही कहूँगी, जो मैंने बताया है आप उतना करिए। इंडियन पॉलिटी की लक्ष्मीकांत इसके लिए सबसे बेस्ट बुक है, रामबाण है इस पेपर के लिए। बाकी इंटरनेट और मिनिस्ट्री की वेबसाइट इसमें बहुत अहम भूमिका निभाएगी। प्लस इसकी आंसर राइटिंग इस पेपर के लिए हम कैसे कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, इसके लिए सबसे मेन है आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स, ये सब याद लर्न होने चाहिए। मान लो उन्होंने प्रधानमंत्री पूछ लिया प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन से आर्टिकल्स के अकॉर्डिंग होती है, ये सब आपको आना चाहिए। तो इस पेपर में थोड़ा सा थियोरेटिकल नॉलेज ज़रूरी है, इसमें थोड़ा सा रट्टा मारना ज़रूरी पड़ेगा, इसमें समझ के साथ साथ रट्टाफिकेशन भी काम आएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching.